हेलो बच्चों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Exercise 5.3 class 10th mathematics, जिसमें हम पढ़ने वाले sum of n terms of ap। ठीक है, एक ap क्या होता है? एक ap होता है जिसमें कुछ इस तरीके से टर्म्स होते हैं। उसका फर्स्ट टर्म को हम ए वन या फिर ए कह देते हैं, फिर ऐसे ही ए टू, ए थ्री, ए फोर, ऐसे इसमें बहुत सारी टर्म्स होती है, एनथ टर्म तक मामला जाता है। तो इसको सम कैसे करते हैं, उससे पहले मैं एक दो फार्मूले और बता देता हूँ जो फर्स्ट एक्सरसाइज और सेकंड एक्सरसाइज में पढ़िए। तो जनरल टर्म का एक्सप्रेशन क्या होता है, ए एन बराबर में A plus N minus one into में D. General term A N मतलब ये कोई भी टर्म हो सकता है ap का। जैसे एग्जांपल आपको फिफ्थ टर्म निकालना है तो आप ए प्लस फोर डी कर सकते हो। आपको जैसे टेंथ टर्म निकालना है आप ए प्लस नाइन डी कर सकते हो। आपको एट्थ टर्म निकालना है तो आप इसको ए प्लस सेवन डी कर सकते हो। आपको मान लो कि ए, सौवा टर्म निकालना है तो ए प्लस नाइन्टी नाइन डी कर सकते हो। आपको जो भी टर्म निकालना है उससे एक कम डी होना चाहिए। क्लियर है बेटा? और डी कैसे निकालते हैं, तो डी निकालने का तरीका है कोई भी टर्म माइनस उससे एक पहले वाला टर्म, इस तरीके से। जैसे, जैसे आप क्या कर सकते हो, जैसे मान लो डी निकालने के लिए आप ए टू में से ए वन को घटा सकते हो, या फिर आप ए फाइव में से ए फोर को घटा सकते हो, या फिर आप, आ, तीसरे में से दूसरे टर्म को घटा सकते हो। आप इस तरीके से माइनस कर करके डी निकाल सकते हो। ये पहले सेकंड एक्सरसाइज में इस चीज़ को हमने कर लिया है। चलिए, सम का क्या फार्मूला होता है? सम का एक फार्मूला तो ये वाला होता है, एस एन बराबर में एन अपॉन में two A plus A N. एक तो ये फार्मूला होता है। एन क्या है? नंबर ऑफ टर्म्स की आप कितने टर्म्स का सम करने वाले हो, ठीक है। और इसी में अगर ए एन की वैल्यू ये वाला रख देंगे तो एक दूसरा फार्मूला बन जाता है, और ये दूसरा वाला ही ज़्यादातर यूज़ होता है, two A plus N minus one into में डी। ये हो गया हमारा दूसरा वाला फार्मूला। ठीक है बेटा जी, ठीक है। तो ये दो फार्मूले हो गए हमारे पास। इन्हीं दो फार्मूले पे क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। एग्जाम्पल्स आप खुद ही करना, या तो मैं बाद में कोई वीडियो बना के डालूंगा एग्जाम्पल्स ओनली। क्या हम सीधे एक्सरसाइज पे आते हैं, ठीक है। ये आपकी ncert की बुक है और इसी से हम स्टार्ट करते हैं बेटा। ये 5.3 में बहुत सारे क्वेश्चन आप देख सकते हो कि तीन question ये हो गए और थर्ड question में 10 पार्ट्स है, ठीक है। मैं सभी वीडियो बना, सभी के वीडियो बना दूंगा, बट, अ, कई वीडियोस में ये एक्सरसाइज रहेगी। 18, 19, 20 question है। उसके बाद एक ऑप्शनल वाला एक्सरसाइज है, तो ये यूजुअली नहीं करना होता, बट इसकी भी मैं वीडियो बना के डाल दूंगा।
ठीक है, तो ये स्टार्ट करते हैं पहले question से, बहुत लंबा समय लग सकता है, ठीक है, इसलिए थोड़ा सा आप नोट्स वगैरह साथ में बनाओगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा आपको अंडरस्टैंडिंग के लिए। ठीक है, चलिए अब आप अपने पास बुक रख लीजिए तो सो that कि आप क्वेश्चंस वहाँ से देख सकते हैं। ठीक है, चलिए पहला question में क्या कहता है कि find the sum of the following AP. ठीक है, ap का सम निकालना है, एक सेकेंड। ठीक है बेटा, तो जैसे कि इसका फर्स्ट पार्ट है, ap क्या है, ap है टू सेवन ट्वेल्व और ऐसे ना टेन टर्म्स है। कितने टर्म्स है, टेन है। तो एन की वैल्यू ये टेन टर्म है, तो ये आपकी एन की वैल्यू होगी, एन की वैल्यू होगी दस। अब जैसे ये ap है ना, तो ap में ये फर्स्ट टर्म हो जाता है टू और डी क्या हो जाएगा, इसमें से सात में से दो को घटा दो, A two minus A one कर दो, तो सेवन माइनस टू करोगे तो ये आएगा पाँच। तो सब कुछ आ गया और एन की वैल्यू टेन है, तो आपको सम ऑफ ap का फार्मूला, ये वाला फार्मूला लग जाएगा। ठीक है, तो ध्यान से देखो कैसे निकलेगा। तो एन की जगह पर टेन आ जाएगा, एस टेन निकाल रहे हो ना आप, तो आप देखो ये टेन बाय में टू हो जाएगा, टू ए और टेन माइनस वन करोगे तो नाइन हो जाएगा, तो ये हो जाएगा नाइन डी। ठीक है, अब वैल्यू रख दो बस पाँच, ये देखो टू इंटू में ए कितना है, टू है, और नाइन डी देखो कितना है, डी डी फाइव है, तो यहाँ पे फाइव रख दोगे तो पाँच चार प्लस में फोर्टी फाइव, तो ये हो गया फाइव इंटू में फोर्टी नाइन, तो ये आंसर कितना आ जाएगा, टू फोर्टी फाइव बेटा जी आंसर आ जाएगा। ठीक है, चलिए सेकंड पार्ट पे आते हैं। सेकंड पार्ट है इसका minus thirty seven minus thirty three minus twenty nine और ऐसे करते करते ट्वेल्व टर्म्स है। कितने टर्म्स है, ट्वेल्व टर्म्स है इसके। तो ए की वैल्यू देखो कितना आ गया, माइनस थर्टी सेवन, और एन की वैल्यू है ट्वेल्व, क्योंकि बारह टर्म्स है तो एन कितना हो गया, एन हो गया ट्वेल्व। डी निकाल लेंगे, माइनस थर्टी थ्री में से माइनस थर्टी सेवन को माइनस करेंगे, तो ध्यान से देखो माइनस थर्टी थ्री माइनस, अब इस पे भी माइनस है ना तो इसलिए इसको ब्रैकेट में लिखो आप, तो माइनस थर्टी सेवन, तो minus thirty three plus thirty seven, तो ये आंसर आ जाएगा चार। तो डी की वैल्यू चार आ गई और सब कुछ आ गया। तो एस ट्वेल्व निकालना है, तो ये हो जाएगा twelve by two, two A plus में N minus one, twelve minus one हो गया इलेवन इंटू में डी। अब वैल्यू रख दो बेटा, ये तो डिवाइड हो गया सिक्स हो गया, टू इंटू में ए है माइनस थर्टी सेवन, तो minus thirty seven plus eleven into में फोर। ठीक है, तो ये कितना आ गया six minus seventy four plus forty four, तो ये आ गया सिक्स इंटू में माइनस थर्टी फोर, तो इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो आंसर आपका माइनस में आ जाएगा। कितना आ जाएगा ट्वेंटी फोर और छः तीन अठारह दो बीस, तो ये आंसर आ जाएगा इसका। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
थर्ड पार्ट इसका, इसमें है देखो zero point six, one point seven, two point eight और ऐसे ऐसे कितने टर्म्स है, सौ टर्म है। तो एन की वैल्यू कितनी आ गई, एन की वैल्यू आ गई हंड्रेड, ए की वैल्यू आ गई जीरो पॉइंट सिक्स और डी की वैल्यू आ गई वन पॉइंट सेवन माइनस में जीरो पॉइंट सिक्स, तो ये आ गया वन पॉइंट वन, ठीक है। तो आपको एस हंड्रेड निकालना है, तो ये हो गया हंड्रेड बाय में टू, टू ए प्लस में हंड्रेड माइनस वन तो नाइन्टी नाइन, तो नाइन्टी नाइन डी वैल्यू रखेंगे, ये आ गया पचास, टू इंटू में ए की वैल्यू तो जीरो पॉइंट सिक्स है, प्लस में नाइन्टी नाइन और इंटू में डी, डी कितना है वन पॉइंट वन है, ठीक है। तो ये हो गया देखो फिफ्टी, वन पॉइंट टू प्लस में इसको मल्टीप्लाई करेंगे ना तो ये आ जाएगा ग्यारह निम निन्यानवे और ग्यारह निम निन्यानवे और नौ, एक सौ आठ, और यहाँ पे डेसिमल लग जाएगा बेटा, तो इसको हो जाएगा फिफ्टी, इसको ऐड करेंगे ना तो एक सौ आठ और एक एक सौ नौ और पॉइंट नाइन और पॉइंट टू, तो एक सौ दस पॉइंट वन, ठीक है। और इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये आ जाएगा पाँच एकम पाँच, पाँच जीरो जीरो, पाँच एकम पाँच और पाँच एकम पाँच, तो ये चीज़ जो है ये आपका सम आ गया, ठीक है। तो ये थर्ड, थर्ड पार्ट था फर्स्ट question का, ठीक है। इसकी पीडीएफ या तो मैं डाल दूंगा, जो मेरा Telegram चैनल है Chem Crush Ravi Sir, उसमें ये मैं पीडीएफ अपलोड कर दूंगा। तो अगर आपको पीडीएफ डाउनलोड करनी है तो वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए ओके, और उसका लिंक चाहे तो मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा। फोर्थ पार्ट देखो इस question का, फोर्थ पार्ट इसमें देखो ये वन बाई फिफ्टीन है, फिर वन बाई ट्वेल्व है, वन बाई टेन है, और ऐसे करते करते कितने टर्म है, इलेवन टर्म्स है। कितने टर्म्स है, इलेवन। तो बालक देखो यहाँ पर ए कितना हो गया बिल, एक बटे पंद्रह, और एन कितना है, ग्यारह टर्म्स है, और डी कितना है, डी देख माइनस कर दो, एक बटे बारह माइनस में एक बटे पंद्रह। अब देखो अगर आपको एलसीएम वगैरह नहीं लेना, बिना एलसीएम का ही सॉल्व करना है, तो वो देखो क्या करना होता है, आपको नीचे वाला तो मल्टीप्लाई करना होता है बारह गुणा पंद्रह, और ये ना क्रॉस करना होता है, मतलब ऐसे मछली बनानी होती है ये ऐसे, तो पंद्रह गुना एक पंद्रह, पंद्रह माइनस बारह इंटू वन बारह। तो अब इसको सॉल्व कर दो, देखो ऊपर में तीन बचा, नीचे बारह गुना में पंद्रह, तीन चार पे गया तो एक बटे साठ, एक बटे साठ, ठीक है।
तो एस कितना निकालना है, एस ग्यारह निकालना है, तो ये हो गया हमारा ग्यारह बटे दो और टू ए प्लस ग्यारह माइनस वन, ग्यारह माइनस वन हो गया टेन, टेन डी, टेन डी, तो ग्यारह बटे दो, टू इंटू में ए कितना है, ए है एक बटे पंद्रह, टेन डी कितना है, ये आया देखो एक बटे साठ आया, वन बाय सिक्सटी, तो वन बाय सिक्सटी ये रहा। तो इसको देखो सॉल्व करेंगे, बाय में टू है तो थोड़ा सा दिक्कत होएगा, टू बाय में फिफ्टीन प्लस आप इसको जीरो से जीरो काट सकते हो तो वन बाय सिक्स बचा। तो अभी जो यहाँ पे मैंने बताया ना वही तरीका अपन यहाँ पे भी करेंगे। इलेवन बाय टू, नीचे वाला मल्टीप्लाई पंद्रह गुणा छः नब्बे हो जाएगा और ये ऊपर में क्रॉस मल्टीप्लाई छः दूनी बारह और फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन। तो बच्चे ये देखो इलेवन बाय में टू और ये हो गया ट्वेंटी सेवन अपॉन में नाइन्टी, ठीक है, थ्री नाइन जा नाइन थ्री जा और नाइन टेन जा, ठीक है, और फिर ये आ गया थर्टी थ्री अपॉन में ट्वेंटी, ये हमारा आंसर आ गया, फाइनल आंसर ये आ गया, ठीक है। तो ये फर्स्ट question हमारा ख़त्म होता है ना। अब हम स्टार्ट करेंगे सेकंड question. सेकंड question में भी चार पार्ट है बेटा, ये पहले तीन question में बहुत बहुत पार्ट्स है, ठीक है। तो हो सकता है कि पहले तीन question में ही आपको दो एक और वीडियो आपको दे, देखने को मिल जाए इस वीडियो के अलावा। देखते हैं सेवन प्लस में टेन वन बाय टू, देखो टेन वन बाय टू को ना आप चाहे तो सिंपल ऐसे लिख लो, दस दूनी बीस और एक इक्कीस, तो इसको मैं इक्कीस बाय में दो लिखूंगा, ठीक है। उसके बाद है चौदह और फिर लास्ट में एट्टी फोर है। अब इसमें बेटा आपको ना एन नहीं दिया है, ए और ए एन है, ठीक है, तो बट एन तो चाहिए ही, तो ए एन आपको एट्टी फोर है, तो ए एन का फार्मूला लगा देंगे A plus N minus one into में डी बराबर एट्टी फोर है, ठीक है। तो आप वैल्यूज़ रख दो यहाँ पे, क्या रखना है वैल्यूज़, ये देखो ए की वैल्यू है सेवन और एन जो कि हमें निकालना है तो ये कोई दिक्कत नहीं, और डी आप देख रहे हो बेटा ये सेवन है और ये साढ़े दस है, तो साढ़े दस में से देखो डी निकल जाएगा ten point five minus seven तो थ्री पॉइंट फाइव, और थ्री पॉइंट फाइव को आप सेवन अपॉन टू भी लिख सकते हो, लिख सकते हो ना, साढ़े तीन को सात बटे दो लिख सकते हो बिल्कुल। तो ये हो गया हमारा सेवन बाय टू बराबर एट्टी फोर, ये सेवन प्लस में है, इधर जाके माइनस कर दो तो एट्टी फोर में से सेवन गए तो बचा सेवेंटी सेवन। और ये जो, हाँ अभी इसको ऐसे लिख दो। अब अगले स्टेप में क्या करो, इसको इधर लेके चले जाओ, मतलब सेवन बाय टू इधर आके टू बाय सेवन हो जाएगा, तो seventy seven into two by seven, तो इधर क्या रह गया एन माइनस वन, तो ये देख लो इलेवन पे कट हो गया, तो ये बाईस और एक इधर गया तो ऐड हो जाएगा, तो वो हो जाएगा ट्वेंटी थ्री।
ठीक है, अब एन आ गया ट्वेंटी थ्री, तो अब हम आराम से कर सकते हैं, एस ट्वेंटी थ्री निकाल सकते हैं, दैट इज ट्वेंटी थ्री अपॉन में two, two A, two A plus में twenty three minus one, twenty two D. अब जो वैल्यूज़ है उस वैल्यूज़ को हम पुट कर देंगे तो आंसर आ जाएगा। तो बेटा जी देखो ट्वेंटी थ्री अपॉन में टू, टू इंटू में ए सेवन है तो ये तो फोर्टीन हो गया, प्लस में ट्वेंटी टू और डी कितना है, डी आप देखो अभी हमने निकाला था, हाँ सेवन अपॉन में टू, तो ये देखो टू इलेवन पे कटा तो ये सेवेंटी सेवन, सेवेंटी सेवन और फोर्टीन कितना होता है, नाइन्टी वन होता है। तो बस बेटा अब इसको क्या करना है, मल्टीप्लाई करके फिर टू से डिवाइड कर देना है। तो एक काम कर सकते हैं, तो नाइन्टी वन और ट्वेंटी थ्री मल्टीप्लाई किया, थ्री ट्वेंटी सेवन, टू अठारह, तीन नौ दस का जीरो दो, टू जीरो नाइन थ्री अपॉन में टू, ये हमारा आंसर आ गया। आप फ्रैक्शन में भी छोड़ सकते हो, ठीक है। चलिए बेटा आगे बढ़ते हैं। ये फर्स्ट पार्ट था, इनमें ना डी निकाल, एन निकालना पड़ रहा है। सेकंड पार्ट, सेकंड पार्ट देखो इजी question है, एकदम ऐसे ही करना है। तो चलो एक question आप लोगों के लिए छोड़ देते हैं, डी वाई एस, मतलब do your self, do your self. इसका थर्ड पार्ट करवाते हैं, थर्ड पार्ट करवाते हैं क्योंकि वो सेकंड पार्ट बहुत ईजी है, वैल्यूज फ्रैक्शन में भी नहीं, बहुत आसान है। सेकंड पार्ट देखो, हाँ इसमें नेगेटिव वाले ap है, minus five, minus eight, minus eleven और ऐसे करते करते माइनस टू हंड्रेड थर्टी। तो बेटा जी क्या करना है, आ, इसमें ये ए तो आपके पास ये रहा, पहले डी निकाल लेते हैं। डी के लिए minus eight minus minus five करना पड़ेगा, तो माइनस एट प्लस फाइव, तो आंसर आया माइनस थ्री। आंसर कितना आ गया, माइनस थ्री। डी निकल के आ गया, A two minus A one कर दिया हमने ना। अब देखो ए एन से पहले एन निकालेंगे, तो यहाँ पे देखिए ए एन बराबर क्या होता है, A plus N minus one into में डी। ए एन कितना है, ए एन है दो सौ तीस माइनस का, ए, ए कितना है माइनस फाइव है, एन निकालना है, और डी है हमारा माइनस थ्री, डी कितना है माइनस थ्री। अब ये जो है ना सबसे पहले ये तो मल्टीप्लाई में, इसको इधर लेके आ जाओ तो ये प्लस फाइव हो जाएगा, और माइनस टू थर्टी और प्लस फाइव, तो प्लस माइनस माइनस साइन बड़ी संख्या का माइनस दो सौ पच्चीस बराबर N minus one minus three. अब ये जो माइनस थ्री है बेटा ये वाला, ये इधर आके डिवाइड हो जाएगा, तो minus two hundred twenty five upon में माइनस थ्री बराबर एन माइनस वन, माइनस से माइनस कटेगा, तीन सत्ते इक्कीस, तीन पंजे पंद्रह, तो एन की वैल्यू कितनी आ गई, एन की वैल्यू आ गई सेवेंटी सिक्स, एन की वैल्यू कितनी आ गई सेवेंटी सिक्स। ना अब हम निकालेंगे एस एन, एस सेवेंटी सिक्स निकलेगा बेसिकली, तो सेवेंटी सिक्स अपॉन में two, two A plus seventy six minus one, seventy five D, तो वैल्यू रख दो seventy six upon two thirty eight, two into minus five, क्योंकि ए कितना है, ए है माइनस फाइव, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसको सेवेंटी फाइव डी, डी कितना आया, डी कितना, डी माइनस थ्री आया, सेवेंटी फाइव माइनस थ्री, तो माइनस में है, पहले मल्टीप्लाई कर लेते हैं अच्छे से, माइनस दस और ये आ गया, तीन से करेंगे ना तो ये आ जाएगा minus two hundred twenty five, डेढ़ सौ और हाँ ठीक है, तो ये हो गया देखो अड़तीस मल्टीप्लाई बाय में minus two hundred thirty five. अब इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे तो we will get the answer. देखो कैसे करेंगे मल्टीप्लाई, माइनस का साइन आ जाएगा, two twenty five thirty eight से मल्टीप्लाई चालीस, आठ दूनी सोलह चार बीस, आठ दूनी सोलह दो अट्ठारह, तीन पंजे पंद्रह, तीन दूनी छः एक सात, तीन दूनी छः जीरो पाँच आठ सात पंद्रह, आठ सात पंद्रह और एक छः सात और एक आठ, एट फाइव फाइव जीरो, तो ये आंसर आ गया हमारा। ठीक है बेटा, तो ये आपके ना सेकंड question के तीनों पार्ट्स हो गए हमारे, और इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट question के लिए next video. Okay, thank you.